हिए लौसली हिम लिएक लगिए आपको को सप्स승 में सिर्फ दो भी स्टेटमेंट करी होता है उनके अंदर कुछ धिरी लिखी होती है और उसका एक फर्मॉलेशन गिया उता लेकिन एक ली है दो स्टेटमेंट्स स्टेटमेंट नाम क्या गान केल्विन क्लन्क स्टेट्मेंट लास्ट रठगत अब लोगों वह तो उसमें मैंने सबसे पहली स्टेट्मेंट यह दोनों स्टेट्मेंट immers थे सेकेंड लूप अरब रर्मकाव ऒईन्वाट केल्विन केल्विन प्लान्प क्या कहना था कि किसी पुई इंजन की जो एफिशेंसी यह वो करते हैं रास्ट को क्या करते हैं रिजेक्ट करते हैं इंदर से ओधाइट का फ्ल tecnologia की बॉड़ी से लो घंपरेचर की बॉड़ी तक और बीचमें हम हमारा bowls लगा और कर लेते कैना था कि ऐसा इपनटर नहीं है जिसका है बोच आघी आप सारे कि सारी हीट एनर्जी को कि में करतें में करतें विडाउट एनी डिसीपेशन आफ एनरजी इसके बाद में कि नेक्स स्टेटमेंट थी क्लासियस स्टेटमेंट की एक चीज क्लियर कर दिया उन्हों ने कि अधेकिन तरह कि लोग स्टेट्मेंट के बात करें दो क्लासियस स्टेट्मेंट कि हीट energy हमेशा स्ट डू करेगी हाइट की बोडी से लोग टेंपरेचर की बोडी की तरफ लेकिन हम उसको टमपर करवा सकते हैं अपोज सी डिरेक्शन रपकी queste energy को low temperature की body से high temperature की body तक ट्रांसफर किया जा सकता है बस आपको क्या करना पड़ेगा आपको work done करना पड़ेगा तो heat energy को opposite direction में भी flow कर सकते हैं with the help of any agent with the help of any motor compressor इनकी help से हम लोग क्या कर सकते हैं heat को low temperature की body से high temperature की body में ट्रांसफर कर करेंगे low temperature की body से high temperature की body की तरफ मतलब reverse direction में heat flow होगी अब पहले तो इनकी definition की बारे में सुनिए refrigerator कि इसको बोला जाएगा refrigerator और heat pump दोनों एक ही चीज नहीं है दोनों devices अलग लग है लेकिन दोनों की वर्किंग से में वर्किंग क्या है वर्किंग सिमिलर रहेगी दोनों की इसलिए मैंने दोनों को अबलिक में लिख रहे हैं तो रेफ्रिजरेटर जो होते हैं उसका काम है किसी भी स्पेस के temperature को cool down करना जैसे कि यह रूम है इस रूम को हमें ठंडा करना है तो हमने एयर कंडिशनर लगा रख है तो उस एयर कंडिशनर के अंदर एक refrigerator unit लगी हुई है जिसको आप लोग compressor बोलते हैं compressor जो गैस को compress करेगा expand करेगा आपको बता है कि compression में heat produce होती है और expansion में क्या होता है compression में temperature rise होता है और expansion में क्या होता है temperature decrease हो जाता है तो इसी के basis पर हम लोग क्या करेंगे रेफ्रिजरेटर को यूज करेंगे किसी भी स्पेस को cool down करने के लिए heat pump का का काम है किसी भी स्पेस को heat up करने के लिए जैसे कि cold हम रीजन की बात करते है ठंडे देशों की बात करते है तो वहां पर क्या होगा वहां पर air conditioner थोड़ी लगे होंगे वहां पर क्या लगे होंगे heat pump यूज किया दाएगा heat pump का क्या का काम होगा कि external environment का temperature बहुत कम है माइनस 40 डिग्री है माइनस 30 डिग्री है माइनस 10 डिग्री है और अंदर का जो temperature है वो 20 डिग्री 30 डिग्री ऐसा हाई temperature मेंटेन करने तो heat pump का क्या वर्क होगा heat pump का वर्क होगा बाहर से heat energy को लेना और room के अंदर ट्रांसफर करना तो opposite direction में heat flow होगी क्या बाहर का environment ठंड है colder region है बाहर का environment ठंड है और room का temperature 20 डिग्री celsius maintain किया जा रहे तो heat कहां से कहां flow होगी external environment ठंड है और अंदर का temperature जाद है तो low से high की तरफ flow होगी यह काम होगा heat pump का तो refrigerator का काम है किसी भी space या region को cool down करना और heat pump का का अब दोनों की वर्किंग के बारे में सुलिए पहले मैं आपको इसका basic concept बदाता हूं फिर हम लोग इसका ब्लॉग डाइग्राम स्टुडी करेंगे कि अब पर हमारे पास एक स्पेस है कि एक चैंबर हमने बना रहा है इस चैंबर के चारों तरफ यह गैस फ्लो हो सकती है और यहां पर फिन लगी हुई है कि आपने देखा होगा कि refrigerator के पीछे की तरफ इस तरह का एक डिजाइन बना होता है थिन ट्यूब्स होती है इनको लोग कैपिलरी ट्यूब्स पोलते हैं कैपिलरी ट्यूब्स जिसका डायमेटर 0.03 मिलीमीटर के आसपास होता है बहुत छोटी होती है यह कि यहां पर हम लोग यूज करेंगे कंप्रेसर का इसके इसके अंदर सबसे पहले हमने एक वर्किंग सबस्टेंस का यूज किया तो रैफ्रेजरेटर के अंदर वर्किंग सबस्टेंस क्या होगा लॉरो फ्लोरो कार्बन या तो यह हो सकती है दाएक लोरो और ऐखिए दाएख लियो रोरो तो इस तरह की जो गैसे जैड़ी हो यह दाएख लोरो दाएख लौरो मेंस क्या होगा जैसे कि अंदर कितने हाइड्र जोते हैं कम जिसके अंदर कितने हाइड्रोजन होते हैं और hydrogen और Florine की हैस से हम इसको replace कर सकते हैं आपने substitution reaction पढ़ی ओगी displacement reaction तो जहाब chlorine gas को इससे react कर आदे तो chlorine क्या कर सकता है ये दोनो hydrogen को displace कर सकते इसी तुलाइं इसलेक्ट कर आँगे तो fluorine gas ली खोड़ा देगि hydrogen को दिस्प्लेस कर देगी और हाइड्रोजन की जगा पर जूट जाएगी इसको क्या बोलते हैं डायक लोरो 2 ख्लॉरीम्ग authorized स्रीट obligat to सबसे पहले ही है यहां का जो टेंपरेच्र है वहना अपर और वही पर अपर हमने क्या कि एक अबजक्च्राइब को tha ॹे जो और था ये 20डी डीगरी सेल्सियस पर नियो जैसे की मिल्क पड़ाला था करड़ा था हमने उसको उठा करके रेफ्रिजेडरेटर के अंदर रग दिया तो रेफ्रिजेडर का यह वहाला चैमबर है अब क्या होगा हीट कहां से का जाएगी ये 20डी डिग्री करेगी कि सुराउंडिंग का टेम्परीट्र कितना है माइनस दिए Celsius माइनस 10 डे ज़्लिट कौन एब्सॉर्व करेगा nominee सन्थ का चौन एब्सॉर्ब करेगा से सटौई की गए सब्सॉर्ब करेगी तो यहां से हीट एनर्जी रेडियेट होती है और यह जो फायर्टिकल से इसको हमने आगे की तरफ बेजा यहां पर हमने क्या लगा रहा है कंप्रेसर कंप्रेसर करेगा सदन कंप्रेशन अचानक से गैस को कंप्रेस कर देगा बताइए टेंप्रेचर राइज होगा या फॉल होगा तो आंसर है टेंप्रेचर राइज होगा तो यहां पर यह जो ज जैसी सद्वाइश किया सद्वाइश करते ही इसका टेंपरेचर कितना चला गया 100 इंदर गया जीरो से 100 गर्दी अब हंडर्ड डिगरी सेल्सियस की गयाइश आगे जा रही है तो यहां पर 100 इंपरेचर कितने 20 degree Celsius, अब क्या होगा, अब heat energy का exchange होगा, यहाँ पर heat energy reject की जाएगी, किसको, sink को reject, surrounding को reject की जाएगी, तो 100 degree Celsius की gas जब इस pipe के अंदर flow करती है, तो बाहर के environment का temperature 20 degree Celsius है, तो यहाँ से heat energy external environment में flow करना शुरू कर देती है, और धीरे धीरे इस gas का temperature 60 degree Celsius के असपास हो जाते हैं, अब यह 60 degree Celsius की gas इस पतली capillary tube के थूपास की जाती है, और यहाँ पर आकर के क्या होगा, देखें यह thin tube है, यहाँ पर आकर के यह जो container है, इसमें वो सारी खाली space है, तो क्या हो रहे है, यहाँ पर हो रहे है sudden expansion, तो यह वाली जो जगह है, यह expansion वाला place है, यहाँ पर क्या होने वा आती है, इस chamber के अंदर क्या हो जाती है, एक्सपेंड हो जाती है, तो यहाँ पर हम लोग compression कर रहे हैं, और इस जगहां पर क्या करवा रहे हैं, एक्सपेंशन करा रहे हैं, तो 60 degree Celsius की gas इस thin pipe के थूर ट्रेवल करती है, और जैसे ही यहाँ पर आती ही, वो फैलना शूरू हो हो जाती है, और sudden expansion में उसका temperature फिर से fall हो जाता है, कितना चला जाते हैं, minus 10 degree Celsius, refrigerator इस तरह से काम करते हैं, air conditioner की working भी यही है, air conditioner के अंदर भी क्या लगा होता है, compressor ही तो लगा होता है, तो उसमें क्या करते हैं, पहले gas को compress करके temperature बढ़ा देते हैं, फिर suddenly उसको क्या करते हैं, और sudden expansion जैसी करते हैं, temperature कम हो जाता है, और वहाँ पर हमने air conditioner में एक fan लगा रखते हैं, एक motor लगा रखते हैं, तो यहां का temperature अगर कम है, minus 10 degree Celsius है, और इसके आसपास कोई fan लगा होगा, तो वो संडी आवा को कहां बेजेगा, room के अंदर transfer करना शुरू करतेगा, so this is the working of refrigerator and air conditioner, इसमें कोई doubt है, तो पूछ हूँ, इस room में आनी शुरू हो जाएगी, और room गरब होना शुरू हो जाएगा, और उसके बाद जब ये gas, जब ये जो gas है, वो heat को दे चुकी है surrounding में, उसके बाद ये आगे जाकर के फिर से यहां आएगी, यहां से बाहर से ठंडी air लेनी हैं, तो बाहर से ठंडी air ले सकते हैं, फिर से क्या करेंगे, फिर से इसको क्या करेंगे, और वो वर्किंग एजेंट क्या है, एक compressor, और compressor किसकी help से वर्क करेगा, एक motor की help से वर्क करेगा, की compressor के अंदर, देखो, मैंने आपको engine की वर्किंग के बरेंग बताया था, उसमें आपने पुली सिस्टम देखा था, कि इस तरह का सिस्टम होते कमप्रेसर का यहां पर एक मोटर लगी हुई है कि tá जिसकी एफ से यहां पर हमने ब्लट लगा रखे है है और मोटरा रोटेट करेगी तो इसके साफ में एक ब्लेट करेगी बैलट के रोटेट होने से पुली रोटेट में पॉली है यहां पर यहांपर यहां यहां पर यह जो पो경िंग कि शाप्षाइक है चु सीदुटित और की रहा है मौटर के रोटेट करने की वज़ए तो बैसिकली यह जो एलेक्ट्रील अरजी है यहां पर किसमें कंवैठ हो रही है जाव यह गैस कंपरेस होगी तो किसमें केंपर होगी ही एनरजी में कंवार रहुए ओके तो इस इस दा वर्किंग ओफ रेफ्रिजिडेटर एंड हीट अब हम इसका ब्लोग डियाग्राम समझते हैं ब्लोग डियाग्राम जो हमने हीट इंजन में स्टेडी किया था बस इसका जो हीट को ट्रांसफर करने का तरीक है वो रिवर्स डारेक्शन में होगा कि अब लॉग डियाग्राम में सबसे पहला जो था वो था हीट और फिर यहां पर हमने लिखा हुआ था इन जर्ण के अंदर वरिंसमक्न क्या था जो गैसे फियूल को बर्न करने के बार प्रोडिउस होती है वही कि इसका का म करते हैं वरकिंञ सप्स्टेट राजिए उसके बार में क्या था जैशी अरे इसका टेंपरично सा टीटूर था इसका टेंपरिशन था को कि हीट इंजन का क्या होता है कि हीट एंजन से ही चyy कि फ्लो कर दिया को यह है तो यह हीट इंजन एनरजी को एब्जॉर्ब किया जाएगा रेफ्रीजरेटर यही तो कर रहा है हमारे पास जो अब्जेक्ट था उस अब्जेक्ट से क्या लेनी है हीट एनरजी लेनी है मैंने बोला था 20 डिग्री सेल्सेस के अब्जेक्ट को हमने रख दिया तो उसको कूल डाउन करने के लिए क्या करना पड़ेगा उस अब्जेक्ट से हीट लेनी पड़ेगी तो बैसिकली सिंक से या सराउंडिंग से हम हीट एब्जॉर्ब कर रहे हैं य एब्जेक्ट कर दी जाएगी सोर्स में अब सिंक्त क्टीजेरेटर में अभी मैंने डाइग्रम बनाया था हीट-ए terr지 से अरिया या सर दिग्थ आब्जेक्ट से ले रहे हैं औब्जेक्ट से ले रहे हैं किसको क्योडिंग करना था अब्जेक्स को हीट एब्सृट की जाएगी उसके बाद working substance working substance क्या है chlorofluorocarbon जिसको हम लोग क्या करेंगे compress करेंगे compress करने के बाद मैंने आपको बताया था कि वो जो गैस है वो surrounding के kontakts में होती है और दीरे-दीरे heat को क्या करती रहती है reject कर करती जैती है तो यहां पर जॉर्स है यहां पर जो हीट पिंदे सब्सक्रालाइध और Ontario उसमें सिंथ क्या होता था sucking अंधिक है यहांपर सराउंडिंग क्या एफिशेंशी का फर्मूला गया था एफिशेंसी कोईटा से लिख को दे और फॉर्मूला de ओट्फट डिवाइबाइ ईनकोट लेकिन यहां पर हम एफिशेंसफी नहीं बोलें यहां पर हम लोग एक नया लिखोंपर करेंगे नई कॉंटिटी को यूश करेंग excited coefficient воздуff performance कोफिशेंट ओफ पर्फॉमेंस को बीटा से लिखा जाता है और इसका जो फॉर्मुले उसमें हम लोग यही लिखेंगे इस हीट इंजन में आउटपुट क्या है हीट इंजन का आउटपुट क्या है यहीट इंजन हमने किस परपस के लिए बनाया है हमारे ऑब्जेक्ट से हीट को एब्सॉर्ब करने के लिए मतलब कि हमारे ऑब्जेक्ट जो है उसको फूल डाउन करने के लिए हमने यह सिस्टम तो क्या है क्यूंट इस दा मतलब कि वह पर सेकंड कितनी एनर्जी को एब्सॉर्ब कर रहा है औब जैक्ट से तो यहां पर आउट्पट की जगांपर क्या लिखेंगे और इंपूट क्या है इन्पुट है वागन दन तो हम लोग क्या करें जो भी हीट को एब्सॉर्ब और उसके पर वर्फ़वन भी करें तो इसका कोफिशेंट आफ़ परफॉर्पॉमिंस का फर्मौला ओगा एफिशेंजी का उनुला ऊताथ तो हीट इंजन हमने क्यों बनाया था पाकि वो कुछ मे इंपुट था तो एफिशेंसी का यह फॉर्मुला था उसके अंदर हीट इंजन में और कॉफिशेंट ओफ पर्फॉमेंस का क्या फॉर्मुला है के यहां पर व्रच का फॉर्मुला क्या बनेगा और अप्लाई गरने लोसके अंदर ऑर एक। जैसे कि जो अब्जेक्ट था उस ऑब्जेक्ट से 30 Joule की energy absorb की गई और हमने जो work done किया motor के through compressor के through कितना किया 40 Joule का total work done कितना हो गया 70 Joule तो कितनी energy surrounding में जाएगी 70 Joule की 30 Joule तो हमने object से लिए और 40 Joule का उसके पर work done कर दिया compression में तो कितना work done हुआ total 70 Joule का और वो 70 Joule फिर कहां चले जाएगे वो refrigerator surrounding में क्या कर देगा reject कर देगा तो यह Q1 आ जाएगा तो 30 प्लस 40 total कितना heat energy reject की जा रहे सराउंडिंग में 70 Joule की की जा रहे है अचा यहां से work done का formula क्या बनेगा डवली इस एक्वेल टू क्यूवन माइनस Q2 इसमें एक चीज रहे है इसमें जो वर्क डं आएगा वह पॉजटिव आएगा या नेगीटिव आएगा तो आश्याएगा वह वह यहां पर नेगीटिव यहां तो यहां पिस तरह से वर्क करते हैं कि अब इसमें एक दो फर्मॉला जोर मैं आपको बना देता हूं उसको डिस्कुस कर लेते हैं इसको एक तरीके से और भी समझा जा सकते हैं लो आफ अफ एनर्जी से को मैंने आपको बता दिया लेकिन इसको फस्कुल फर्मोडायनमिक्स से भी अंडर्स्टेंड कर सकते हैं कि पस्ट लोफ थर्माडाइनमिक्स क्या होती है कि विदेए क्यों अब एक हैं विड्यू प्लस डी-डव्यो इस्टम को जितनी भी हीट एनर्जी दी जाएगी उससे दो वर्कोंगे उसकी इंटर्णल एनर्जी इंक्रीज होगी। और किसी भी गैस को जब एंगा नर्जी देते तो वह यह तो उससे क्या होती है उससे उसका यह क्या होता है थैस्से अगर इसको अप्लाई करते हैं इस जगहां तो इस इसमें क्या आएगा दीव जीरो आएगा क्योंकि गैस माइनस 10 डिगरी चल्शियस पर थी और दुबारा से घूम करके ब माइनस तेन पर जाती है तो सिस्टम जो है वह वह इनिशियल स्टेट पर आ जाते है तो यह कैसी प्रोसेस इंट कोई नहीं होता प्लस रिजिश सहएkt वर्क डन और यह जो वर्क डन होगा यह कैसा आएगा यह नेगेटिव वर्क डन होगा विकोज वी आट दूइंग दवर्क अन्द सिस्टम अच्छा अब यहां से डबली व का फॉर्मुला क्या बनेगा यह आ रहा है माइनस डबली व इस इक्वल टू क्यू टू माइनस यह फॉर्मुला एगा तो कॉफिशेंट ओफ पर्फॉमेंस को और भी चेंज किया जा सकते हैं एक फॉर्मुला तो होगा क्यू टू अपॉन डबली व की वेल्यू पूट कर दोगे तो यह आ जाएगा यूवन माइनस क्यू तो अच्छा इस फॉर्मुला को एक तरीके से लिख सकते हैं उलिक सकते हैं एक टी- टी-टू डिवाइड वाइड विटीर मीनस टी टंप्रेशर की थूम्स तो यह फॉन यह तो यहां Q2 upon Q1 is equal to T2 upon T1 तो उसके basis पर हम लोग क्या कर सकते हैं इनको change कर सकते हैं quantities को Q2 की जगह पर T2 आ सकते हैं Q1-Q2 के place पर क्या लिख सकते हैं T1-T2 लिखा जा सकते हैं तो mathematically इन formulas को change किया जा सकते हैं तो यह हो गया किसके बारे में refrigerator के बारे में heat pump के बारे में chapter finished अजय को